क्या आप भी अपने PAST को भूल नहीं पा रहे हैं और बहुत ज्यादा परेशान हैं और रह रहकर कुछ कुछ दिनों में आपका PAST आपको याद आता है और आपके जीवन में बहुत ज्यादा खलबली मचा देता है, मतलब आपको बहुत ज्यादा परेशान करता है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Mahendra dogney, motivational speaker और Life coach, और आज हम जानने वाले हैं कि आप अपने PAST को किस प्रकार से भूले। कई बार ऐसा हो जाता है कि आपकी लाइफ में बहुत सारे अलग-अलग इंसिडेंट्स हो जाते हैं जिसकी वजह से आप बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं और उस चीज को, उस PAST को, उन बातों को भूलना जरूर चाहते हैं लेकिन भूल नहीं पाते हैं। क्या-क्या चीजें हो सकती है? अब देखिए, कई लोग जो है यंग है और उनका ब्रेकअप हो जाता है और वो ब्रेकअप के उस दौर को, उस बातों को, उनकी उन यादों को भूल नहीं पाते हैं और बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं। या फिर मान लीजिए कि किसी का डाइवोर्स हो जाता है, पति पत्नी अलग हो जाते हैं और उसके बाद वो पता है उन्हें कि अब एक नहीं हो सकते हैं। ब्रेकअप के बाद भी यही होता है कि उन्हें पता है कि वो एक नहीं हो सकते हैं, लेकिन वो अलग कैसे हो, उसका दर्द उनसे सहा नहीं जाता है, वो PAST उनसे भूला नहीं जाता है। या फिर हो जाता है कभी-कभी बहुत बड़ा एक्सीडेंट और उस एक्सीडेंट को भी कई लोग भूल नहीं पाते हैं, बार-बार वो चीजें उन्हें डराती है, परेशान करती है और लाइफ में आगे नहीं बढ़ने देती है। तो आज हम वही जानने वाले हैं। कई व्यक्तियों के अपने जो है उनसे छिन जाते हैं, उनकी डेथ हो जाती है, वो उन्हें छोड़कर चले जाते हैं और इस बात का सदमा बहुत बड़ा होता है और इसको भी वो भूल नहीं पाते हैं। इसके बाद कई सारे और भी बैड इंसिडेंट्स हो जाते हैं छोटे-छोटे से लाइफ में जिनको कोई व्यक्ति भूल नहीं पाता है। तो आज हम जानने वाले हैं कि इसको कैसे भूलें। आज हर एक चीज को मैं बहुत ज्यादा डिटेल में बताऊंगा जो आपके लिए बहुत ही प्रॉफिटेबल होगी। आपको ये video लास्ट तक जरूर देखना है और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके यह भी बताइए कि आपके जीवन में ऐसे कौन-कौन से इंसिडेंट है जो आप भूल नहीं पा रहे हैं। लेकिन मैं प्रॉमिस करता हूं कि इस video को यदि आपने ठीक से देखा, पूरा फॉलो किया, हर एक स्टेप को ठीक से जाना और समझने की कोशिश की, तो आप जो भी चीजें हैं उनको बहुत ही ठीक से भूल पाओगे और अपनी जिंदगी को एक नया मोड़ दे पाओगे। लेकिन उससे पहले आपको जानना होगा कि हमें PAST याद क्यों आता है। इसके पीछे बहुत बड़ी साइकोलॉजी है और उस साइकोलॉजी को हमें समझना होगा। देखिए, PAST को भूलने के और भी तरीके हो सकते हैं, लेकिन आज जिस तरीके की मैं बात करने वाला हूं या जिस पैटर्न की बात करने वाला हूं कि PAST आपको क्यों याद आता है और आप उसे कैसे भूल सकते हैं, वो बहुत ही अलग है। और आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि यह भी एक कारण हो सकता है हमारे PAST के हमें याद आने का और उसको कैसे भूले यह भी जानने का। तो सबसे पहले आपको जानना होगा कि आपका PAST आपको क्यों याद आता है। एक बहुत फेमस साइकोलॉजिस्ट थे जिनका नाम था पाउलो, और उनकी एक स्टडी थी जो कि बहुत ही फेमस स्टडी है। सबसे पहले आपको अपने PAST को भूलने के लिए इस स्टडी को बहुत ही ध्यान से समझना होगा। कई लोगों ने इस स्टडी के बारे में सुना होगा लेकिन कई लोग नहीं जानते होंगे, और इसी स्टडी से रिलेटेड है कि हम अपने PAST को क्यों याद करते हैं और कैसे भूले। देखिए, सबसे पहले पाउलो ने क्या किया कि एक डॉग लिया, एक पेट डॉग लिया और उसके सामने भोजन रखा, मतलब खाने की चीज रखी। तो पाउलो क्या करते थे, पहले खाना लेते थे और अपने डॉग को बुलाते थे। तो डॉग उनके पास खाना खाने के लिए आ जाता था।
उसके बाद क्या किया पाउलो ने, दो चार दिन के बाद एक घंटी बजाना शुरू किया जब वो उस डॉग को खाना देते थे। अब जैसे ही खाना देते थे एक घंटी बजाते थे, स्पेशल एक घंटी बजाते थे और उस घंटी की साउंड को वो फूड के साथ रिलेट कर देते थे। धीरे धीरे क्या होने लगा कि जैसे ही वो खाना लाते थे, घंटी बजाते थे, तो जो डॉग है उसके मुंह से पानी निकलने लगता था, मतलब लार निकलने लगती थी खाने को देखकर। लेकिन वो घंटी जो है उस खाने के साथ जुड़ती जा रही थी। अब धीरे धीरे क्या होने लगा कि वो घंटी जो है वो खाने के साथ इतनी ज्यादा जुड़ गई, थोड़े दिन के बाद जैसे ही घंटी बजती थी उस कुत्ते के मुंह से लार टपकने लगती थी और उसको पता चल जाता था कि मुझे भोजन मिलने वाला है। अब पाउलो की इस स्टडी से हमारी यादों का क्या कनेक्शन है उस बात को थोड़ा समझने की कोशिश कीजिएगा। देखिए, पाउलो ने जो स्टडी की उसमें पाया कि यदि हम किसी चीज को किसी दूसरी चीज के साथ, सिग्नल के साथ रिलेट कर दे और बाद में वही चीज उस चीज के लिए ट्रिगर बन जाती है। मतलब ट्रिगर कैसे बनती है कि जैसे ही घंटी बजेगी वैसे ही कुत्ते को लगेगा कि मेरे लिए क्या आया है, खाना आया है। खाने को घंटी के साथ रिलेट कर दिया और वही उसका ट्रिगर बन गया। और हमारे जीवन में भी बस ऐसा ही होता है और इसी के कारण हमारी यादें आती हैं, उसको समझने की कोशिश करते हैं और आपको अब बहुत अच्छे से समझ में आएगा। बस ये वाला एग्जाम्पल याद रखिएगा कि एक घंटी जो है एक खाने के साथ रिलेट कर दी गई या उसको एसोसिएट कर दिया गया, उसका वो ट्रिगर पॉइंट हो गया। जैसे ही घंटी बजेगी वैसे ही कुत्ते को क्या आएगा, खाने की याद आएगी। अब हमारे जीवन में हमारे साथ भी ऐसा ही होता है। अब देखिए, हमारा PAST हमें याद क्यों आता है, उसका रीजन क्या है, बहुत बड़ा रीजन क्या है, क्योंकि भूले कैसे ये तो मैं आपको आगे बताऊंगा ही, लेकिन उससे पहले आपको यह जानना बहुत ज्यादा जरूरी है कि आपको आपका PAST याद क्यों आता है। ऐसे कौन-कौन से ट्रिगर होते हैं जिसके कारण आपका PAST आपको याद आ रहा है। अब मान लीजिए कि सबसे पहले हम एग्जांपल ले लेते हैं ब्रेकअप का ही। अब मान लीजिए किसी व्यक्ति का ब्रेकअप हो गया, अब ब्रेकअप हो गया, उसके बाद दोनों अलग हो गए, लेकिन लड़के को या लड़की को बहुत ज्यादा याद आ रही है, वो बहुत ज्यादा परेशान है, भूलना भी चाहता है लेकिन वो भूल नहीं पा रहा है। उसका कारण क्या है उसे समझने की कोशिश कीजिए। अब देखिए कि होता क्या है, जब वो प्रेम में पड़े थे तो एक दूसरे को बहुत सारे गिफ्ट देते थे, है ना। होता है ये, जब व्यक्ति प्रेम में होता है तो बहुत सारे गिफ्ट एक्सचेंज होते हैं। जैसे मान लीजिए टेडी बियर दिया, या फिर लड़का है उसको कोई टी शर्ट मिला, या फिर घर की कोई ऐसी चीज मिली जो कि उसके बॉयफ्रेंड ने या गर्लफ्रेंड ने या प्रेमी ने या प्रेमिका ने उसको गिफ्ट की थी, ठीक है, उसको गिफ्ट में दिया था। बहुत सारी चीजें हो सकती है। अब होता यह है कि आप अपने घर में हैं, आपके सबकॉन्शियस माइंड में वो चीजें उस याद के साथ रिलेट कर चुकी है, जैसे यहां पर हुआ था। यहां पर आपको बहुत अच्छे से पता है कि घंटी जो है वो खाने के साथ रिलेट कर गई थी। जैसे ही घंटी बजेगी उस कुत्ते को लगेगा या उस व्यक्ति को लगेगा कि मेरे को खाना देने वाले हैं। तो हमारे जीवन में भी ठीक ऐसे ही होता है कि ये चीजें जो हैं उस व्यक्ति की याद के साथ एसोसिएट हो जाती है, उसका ट्रिगर पॉइंट बन जाती है, और जैसे ही हम उन चीजों को देखते हैं हमें उस व्यक्ति की याद आने लगती है। और आप शायद अब बहुत अच्छे से समझ रहे होंगे कि मैं आपको क्या कहना चाह रहा हूं। जैसे ही लड़की इस टेडी बियर को देखेगी उसको उस लड़के की याद आने लगेगी जिसने उसको ये टेडी बियर दिया था। मतलब उस लड़के और इस टेडी बियर का जो है वो कनेक्शन बना हुआ है। ये टेडी बियर क्या कर रहा है, उस लड़की की यादों को ट्रिगर कर रहा है उस लड़के के लिए। मान लीजिए किसी लड़के को कोई टी शर्ट जो है किसी लड़की ने गिफ्ट किया था, अब वो लड़का जो है जैसे ही इस टी शर्ट को देखेगा क्या होगा, उसकी यादें ट्रिगर हो जाएगी उस लड़की को लेकर, उसके ब्रेकअप को लेकर, उसकी पुरानी बातों को लेकर, यादों को लेकर, और वो कभी भी भूल नहीं पाएगा, फिर उसको वो चीजें बार-बार याद आती रहेगी। अब देखिए और भी एग्जांपल दे देता हूं। हमारा पूरा जीवन जो है वो ऐसे ही चल रहा है, हमें बहुत सारी चीजों के साथ एसोसिएट किया जाता है और लिंक किया जाता है। देखिए कितना अच्छा एग्जाम्पल है। जैसे ही घंटी बजती है, आप कहीं से जा रहे हैं और जैसे ही घंटियां लगातार बजती है तो आपको समझ में आता है कि यहां पर क्या हो सकता है, यहां पर मंदिर हो सकता है या पूजा का स्थान हो सकता है। यदि मोहल्ले से, देखिए उसमें भी अंतर है, यदि मोहल्ले से कोई घंटी बजता हुआ जा रहा है या बजाते हुए जा रहा है तो आपका इमोशन ट्रिगर हो जाएगा कि ये कोई आइसक्रीम वाला व्यक्ति है या फिर कुछ बेचने वाला व्यक्ति है। तो दोनों अलग-अलग ट्रिगर यहां पर एसोसिएट हो जाते हैं। जब भी आप इस प्रकार का कोई चिन्ह देखते हैं कहीं पर तो आप समझ जाते हैं क्रिश्चियनिटी के लिए, है ना, आप समझते हैं कि ये क्रिश्चियन है, या फिर आपको जो है इस प्रकार का कोई सिंबल नजर आता होगा। जब भी आप कहीं पर भी, आप सिर्फ इंडिया में नहीं हो, कहीं भी हो, पूरी दुनिया में कहीं भी हो, आप तिरंगे झंडे को देखेंगे तो आप एसोसिएट कर जाएंगे किससे, भारत से। तो ये क्या होगा, ये ट्रिगर पॉइंट हो गए, ये चीजें इन चीजों के साथ लिंक कर दी गई ताकि जैसे ही ये हो आपको ये चीज याद आ जाए, जैसे ही आपको ये दिखे आपको ये चीज याद आ जाए, जैसे ही आपको ये दिखे आपको ये चीजें आ जाए, याद आ जाए। तो ऐसा आपके जीवन में बहुत सारी चीजों को लेकर हुआ होगा या हो रहा है, लेकिन आपने कभी भी सोचने की कोशिश नहीं की है। अब आपके ब्रेकअप के टाइम में यही होता है कि ये जो चीजें हैं वो आपकी उन यादों से रिलेट कर गए हैं, वो आपको ट्रिगर करते हैं। अच्छा, कई बार आपको मालूम भी नहीं होता है कि मैं दुखी क्यों हूं, मैं परेशान क्यों हूं या मुझे उसकी याद क्यों आ रही है। देखिए, घर में कई सारी ऐसी चीजें होती है जो उस व्यक्ति ने आपको दी होती है, वो रखी होती है और आप याद करने की कोशिश भी नहीं करते हैं कि ये चीज उस व्यक्ति ने मुझे दी है, लेकिन आपका सबकॉन्शियस माइंड जो है वो बहुत ज्यादा पावरफुल है। सबकॉन्शियस माइंड को सब कुछ पता है, चाहे आप याद कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, आपके सबकॉन्शियस माइंड को सब कुछ पता है और जैसे ही वो उन चीजों को देखता है वो उस फीलिंग को ट्रिगर कर देता है और आप सोच भी नहीं पाते हैं कि आपको याद क्यों आ रही है। ये बहुत बड़ी बातें हैं, आपको बहुत ही ध्यान से और इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है इन बातों का, आपको बहुत ही ध्यान से इन बातों को सुनना चाहिए, समझना चाहिए और अपने जीवन में अप्लाई करना चाहिए। अभी देखिए PAST याद क्यों आता है, इसका एक और एग्जाम्पल देखते हैं और ये बहुत ही पावरफुल एग्जाम्पल है। कई लड़कों की, कई लड़कियों की इस सिर्फ इस चीज ने जो अब मैं बताने वाला हूं लाइफ खराब करके रख दी है। देखिए, कई बार ऐसा होता है कि कोई लड़की रोड से जा रही है, ठीक है, ये बहुत सारी कंट्रीज में, हमारी कंट्री में तो बहुत ही ज्यादा कॉमन है कि कोई लड़की रोड से जा रही है और कोई व्यक्ति आया, कोई लड़का आया और उस लड़की को वो छेड़ रहा है, ठीक है, लगातार दो तीन दिन चार दिन तक वो छेड़ता रहा, आगे दस दिन तक पंद्रह दिन तक छेड़ते रहा। और जब वो लड़की आगे से जाती थी तो वो लड़का क्या होता था, पीछे से आता था, पीछे से आता था और बाइक लेकर आता था और बाइक का एक हॉर्न होता था, उसकी एक टोन होती थी और वो बजाता था। अब क्या होता है, ध्यान से देखिएगा कैसे कोई चीज किसी चीज से रिलेट कर जाती है और सामने वाला व्यक्ति सोच भी नहीं पाता कि किस प्रकार वो दूसरे व्यक्ति की पूरी जिंदगी को खराब कर देगा। अभी देखिए, ये लड़का आया पीछे से इस लड़की के और वो एक हॉर्न जो है वो लगातार बजाते जा रहा है। पहले दिन आया उसने हॉर्न बजाया, उस लड़की को छेड़ा। दूसरे दिन आया उसने हॉर्न बजाया, उस लड़की को छेड़ा। ऐसे करके दस दिन बीत गए, बारह दिन बीत गए, पंद्रह दिन बीत गए और ये लड़की जो है वो घबराने लगी, ये लड़की डरने लगी। अब होगा क्या, अब ध्यान से सुनिएगा। पंद्रह दिन के बाद क्या हुआ कि वो बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो गई, परेशान हो गई और अपने आप में सह नहीं पा रही थी वो उस चीज को। पंद्रह दिन के बाद क्या हुआ कि ये जो लड़का है वो बहुत ज्यादा छेड़ के, बहुत ज्यादा इस लड़की को परेशान करके चला गया। अब वो लड़का जो है उसके जीवन में नहीं है, वो कहीं चला गया, वो है ही नहीं। लेकिन अब कितनी बड़ी बात यहां पर हो गई है कि इस लड़की को जीवन भर परेशान रहना पड़ेगा उस चीज के कारण। कैसे? जब जब ये लड़की रोड पर निकलेगी, अब ये छोटी बात नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है। कई बार लोग कहते हैं ना कि अरे ठीक है ये हो गया तो क्या हुआ, ऐसा नहीं होता है। जब ऐसा होता है तो उस इंसान का पूरा जीवन खराब हो सकता है, ये आप सोच भी नहीं सकते। जब जब ये लड़की अब रोड पर निकलेगी, चाहे ये वाला लड़का जो है अब उसके पीछे ना आए, कोई दूसरा लड़का आए, कोई दूसरा व्यक्ति आए जो इस लड़की से रिलेट भी नहीं कर रहा है, उसको परेशान भी नहीं कर रहा है, लेकिन यदि उसने वो हॉर्न बजाया, उस टाइप का, उस पैटर्न का हॉर्न बजाया इसके पीछे से, तो इस लड़की की धड़कनें जो है अपने आप बढ़ जाएगी, ये घबराने लगेगी, ये परेशान होने लगेगी कि कहीं वो लड़का फिर से तो नहीं आ गया है, जबकि वो लड़का इसके जीवन में है ही नहीं। आप सोचकर देखिए कि ये जो लड़का है वो उस हॉर्न की आवाज से रिलेट कर गया है, तो वो हॉर्न जो है वो ट्रिगर पॉइंट बन गया है इस लड़की के लिए। और जब जब वो हॉर्न बजेगा, ये काफी लंबा प्रोसेस होता है, एक मतलब ये कई लोग होते हैं जो जीवन भर इसके गुलाम बन जाते हैं, मतलब उस ट्रिगर पॉइंट के गुलाम बन जाते हैं और वो इसे भूल ही नहीं पाते हैं, जिसके कारण उनका पूरा जीवन खराब हो जाता है। तो अभी शायद आपको ये बात बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी कि आपको आपका PAST क्यों याद आता है। क्यों याद आता है? क्योंकि कोई जो चीज है वो आपका ट्रिगर पॉइंट बन गई है, कोई चीज आप देखते हैं और उससे कोई दूसरी चीज को रिलेट कर लेते हैं और यही चीज आपको जीवन भर परेशान करती है। अभी ध्यान से देखिएगा, ठीक है। अब यादों को खत्म कैसे करें यह हमें समझना है कि हम ये तो समझ गए हैं कि हमें यादें क्यों आती है। क्यों आती है? क्योंकि हम किसी चीज से किसी चीज का ट्रिगर पॉइंट बना लेते हैं, उसको रिलेट कर लेते हैं और उसके बाद जो है उसे वहां से याद करते रहते हैं। अब यादों को खत्म कैसे करना है, देखिए पहला तरीका हो सकता है, यदि आपको पता चल गया कि यादें आते क्यों हैं, तो पहला तरीका यह हो सकता है उन चीजों को हटा दें। सबसे पहले देखिए कि आपको जहां पर यादें आती है सबसे ज्यादा उस व्यक्ति की, उस चीज की, उन घटनाओं की याद आती है, वो कहां पर है। तो मान लीजिए कि आपको घर पर याद आ रही है और घर पर आपके पता है कि जिस व्यक्ति से ब्रेकअप हुआ है, जिस व्यक्ति से आप अलग हुए हैं, जिसकी आपको याद आ रही है, उसकी कोई कोई चीज जो है आपने घर पर संभाल कर रखी हुई है, ठीक है। तो आपको सबसे पहले बहुत आसानी से क्या करना चाहिए, उन चीजों को अपने आप से, यदि आप पूरे टाइम के लिए अलग नहीं करना चाहते हैं तो कुछ समय के लिए अपनी आंखों से, अपने घर से, अपने रूम से उन चीजों को अलग कर दीजिए। इससे क्या होगा कि आप उन चीजों को देख ही नहीं पाएंगे, तो आपकी वो फीलिंग जो है बार-बार ट्रिगर ही नहीं होगी, क्योंकि जब ट्रिगर ही नहीं होगी तो उस व्यक्ति की याद आना आपको धीरे-धीरे कम हो जाएगी या बंद हो जाएगी। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। तो आपने, यदि आपके पास टेडी बियर है, टी शर्ट्स हैं, आपके घर में कोई ऐसी चीजें लगी हैं जो उस व्यक्ति की है, तो फिर क्या करना चाहिए, सबसे पहली फुर्सत में आपको उन सभी चीजों को वहां से हटा देना चाहिए। लेकिन ये बहुत ज्यादा प्रैक्टिकली नहीं है, क्योंकि मान लीजिए कि किसी व्यक्ति ने घर ही दे दिया किसी व्यक्ति को, गाड़ी ही दे दी, कार ही दे दी, तो वो कैसे इन चीजों को हटा सकता है। तो इसके लिए जो दूसरा तरीका है वो आपको अप्लाई करना चाहिए। दूसरा तरीका क्या है, उन चीजों को आप रिप्लेस कर दे दूसरी चीजों के साथ। अभी देखिए उसको कैसे करना है ये बहुत ही बारीकी से समझना है, क्योंकि ये बहुत बड़ी बात है। मान लीजिए कि इस लड़की और इस लड़के के बीच का जो कनेक्शन था वो था एक हॉर्न, ठीक है, एक हॉर्न बजता था, उससे ये लड़की परेशान हो जाती थी, उसको वो याद आने लगती थी। तो क्या करना चाहिए इस लड़की को कि ये लड़का तो चला गया है उसके जीवन से, अभी इसको क्या करना चाहिए कि किसी अपने व्यक्ति को जिसको ये बहुत ज्यादा प्यार करती है, इसके पिताजी हो सकते हैं, इसकी माताजी हो सकते हैं, इसके भाई बहन हो सकते हैं, इसके पति हो सकते हैं, इसका बॉयफ्रेंड हो सकता है, इस लड़की को क्या करना चाहिए, अपने किसी फेवरेट पर्सन को आकर कहना चाहिए कि आप रोज 10 से 12 दिन, 15 दिन मेरे पीछे से आइए, मुझे लेने के लिए आइए, पिक करने के लिए आइए, और उसी टाइप का कोई हॉर्न आप चूज कीजिए जो जब ये व्यक्ति आएगा, आपके पिता माता भाई बहन जो भी आएगा, तो उसे कहिए कि आप मेरे पीछे से आएंगे तो वो हॉर्न जो है वो बजाएंगे। अब धीरे-धीरे क्या होगा कि पहले ये बुरे इंसान के साथ आपकी उस हाँ जो हॉर्न बजने की आदत थी वो रिलेट हो चुकी थी, जैसे वो हॉर्न बजता था तो आपको बुरा इंसान याद आता था। जब आप अगली प्रोसेस को अपनाएंगे, अपने माता पिता भाई बहन बॉयफ्रेंड या फिर हस्बैंड को कहेंगे कि आप मेरे पीछे से 10 से 15 दिन आइए, 20 दिन आइए, और उसके बाद आप वही हॉर्न बजाइए, तो होगा क्या, अब वो यादें जो है आपके फेवरेट पर्सन मतलब अच्छे वाले इंसान के साथ वो रिलेट कर जाएगी। अगली बार धीरे धीरे करके जब ये आगे बढ़ेगा, अगली बार जब भी वो हॉर्न बजेगा आपको बुरे इंसान की याद आना बिल्कुल बंद हो जाएगी और आपके फेवरेट पर्सन की याद आना शुरू हो जाएगी। तो ये आप कर सकते हैं अपनी यादों को, जो आपको बुरी यादें आती हैं या जिन यादों को आप खत्म करना चाहते हैं उनके लिए कर सकते हैं। तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि क्या ये चीजें आपको पता थी या ये बहुत ही नया है आपके लिए, बहुत ही यूनिक है आपके लिए, और शायद हर व्यक्ति इस video से रिलेट जरूर कर पाएगा। मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपकी ऐसी कौन सी यादें हैं जो भूलना चाहते हैं लेकिन भूल नहीं पा रहे हैं। इस video में आपको बहुत नई टेक्निक, बहुत नई ट्रिक का पता चला है, इसलिए अपने लोगों के साथ जिनको ये प्रॉब्लम जा रही है इस video को शेयर जरूर करना और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नए हो, video देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें, क्योंकि इसी प्रकार के लाइफ चेंजिंग video जो है मैं आप सभी के लिए लाता रहूंगा। तो इस ट्रिक का इस्तेमाल आप जरूर करें और देखें कि आपको कितना फायदा हुआ है और मुझे जरूर बताएं। अगले video में फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।